जय हिंद एवरीवन, अब सबका आपके यूट्यूब चैनल राष्ट्र सेवा पे स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे about the Interpol international organisation पे पक्का आपको AFCAT में या फिर इंटेलिजेंस ब्यूरो में क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। एंड जब भी ऐसी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के क्वेश्चन आते हैं, या तो आपसे हेडक्वार्टर पूछा जाएगा, या फिर आपसे लेटेस्ट मेंबर पूछा जाएगा, या फिर कोई थीम निकल कर अगर आई है तो वो भी आपसे पूछी जा सकती है। एंड इंटरपोल तो अपने आप में ही बहुत इंपॉर्टेंट है पिछले चार पांच महीने से, बिकॉज 2023 में एक तो इसकी हंड्रेड एनिवर्सरी थी, 1923 में यहाँ पर एस्टैब्लिश हुआ था। उसके बाद इसके कुछ यहाँ पर नोटिसेस हैं वो हम डिस्कस करेंगे, या डिफरेंट डिफरेंट कलर्स के नोटिसेस हैं जो डिफरेंट डिफरेंट चीज को यहाँ पर डिनोट कर रहे हैं। एंड लेटेस्ट मेंबर अभी इसका पलाऊ, पलाऊ इसका लेटेस्ट मेंबर बना है, वन नाइंटी सिक्स्थ मेंबर। पलाऊ जो कि एक कंट्री है वेस्टर्न पैसिफिक ओशन में, आप देख पा रहे हैं Pacific Ocean, western Pacific Ocean में पलाऊ यहाँ पर एक कंट्री है जो कि इंटरनेशनल सोलर अलायंस का भी मेंबर है। इंटरनेशनल सोलर अलायंस जो कि 2014 में यहाँ पर पेरिस कॉन्फ्रेंस में यहाँ पे मोदी जी और फ्रांस के प्रेसिडेंट ने यहाँ पर एक अलायंस बनाया था, जिसमें sunshine countries, Tropic of Cancer और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के बीच की जो कंट्रीज हैं, सो that solar energy को ट्रैप कर, करा जा सके, एक अलायंस बनाया था जिसका हेडक्वार्टर इंडिया में गुरुग्राम में है। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। पलाऊ जिसका यहाँ पर मीनिंग ही है ग्रुप ऑफ आइलैंड्स, ठीक है, आर्किपेलागो, ग्रुप ऑफ आइलैंड्स। तो वन नाइंटी सिक्स कंट्री बन गई है। अब यहाँ पर जब हम इंटरपोल के बारे में बात करेंगे तो एक इंटरपोल की जनरल असेंबली होती है जिसका नाइंटी फर्स्ट सेशन जो आज हम डिस्कस करने वाले हैं वो दिसंबर की ये न्यूज है ऑलमोस्ट, जो कि यहाँ पर वियना में हुई थी। एंड नाइंटियथ जो असेंबली थी वो इंडिया में हुई थी। अभी तक इंडिया दो बार इसको होस्ट कर चुकी है। सबसे पहले 1997 में किया, उसके बाद 2022 में किया। ये फैक्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि दो बार इंडिया इसको होस्ट कर चुकी है। ओके, अब हम बिल्कुल मुद्दे पे आते हैं सो that बिल्कुल टाइम वेस्ट ना हो। इंटरपोल नंबर वन फैक्ट आपको ये पता हो, इंटरनेशनल पुलिस जिसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, लियोन्स फ्रांस के अंदर। नंबर वन 1923 में क्रिएट किया गया था, आपको ये पता हो। उसके बाद इस साल इसकी हंड्रेड ईयर एनिवर्सरी है 2023 में। एंड कहां पर हुई है इस बार जनरल असेंबली की मीटिंग, होस्टिंग वियना में यहाँ पर हुई है। वियना क्यों करंट अफेयर्स में चल रहा है? वियना कन्वेंशन यहाँ पर अगर हम बात करें तो डिप्लोमेट से रिलेटेड है। डिप्लोमेट्स पिछले तीन चार महीने में आपने देखा जो हमारी कनाडा के साथ यहाँ पर नोकझोंक चल रही थी, डिप्लोमेट्स इधर से उधर यहाँ पे ट्रांसफर किए जा रहे थे, वापस बुलाए जा रहे थे। तो डिप्लोमेट्स की इम्यूनिटी से रिलेटेड एक कन्वेंशन है वियना कन्वेंशन। वियना जगह कहां पर है? ऑस्ट्रिया।
Okay, now come to the next point. Interpol की गवर्नेंस में तीन चीजें निकल कर आती हैं। नंबर वन, उसका जनरल सेक्रेटरिएट, क्वाइट ऑब्वियस है, हर एक का एक सेक्रेटरिएट होता है जहां से सारी की सारी जो एक्टिविटीज है, डे टू डे एक्टिविटीज, उसको कोऑर्डिनेट किया जाता है। नंबर टू, जनरल असेंबली, जो कि सारे की सारी एक गवर्निंग बॉडी की तरह काम करती है एंड डिसीजंस लेती है, एंड एक साल में ये एक बार मिलती है। नंबर थ्री, हर कंट्री में इंटरपोल का एक नेशनल सेंट्रल ब्यूरो होता है जो कि एक पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट है सेक्रेटरिएट का अदर एनसीबी के साथ। ये गवर्नेंस की तीन चीजें आपको पता होनी चाहिए। और इसी जनरल असेंबली की नाइन्टी फर्स्ट जो इस बार सेशन था वो कहां पर होता है? वियना में। डन। नाइनटीएथ कहां पे हुआ था? इंडिया में। अब इसके दौरान ये क्या करते हैं, वर्किंग मेथड्स क्या होंगे पूरे साल, इंटरनेशनल कॉपरेशन के लिए कितने रिसोर्सेज की जरूरत है, किस तरीके से जो मेजर डिसीजंस हैं वो पॉलिसी को इफेक्ट कर रहे हैं, कितना पैसा चाहिए, फाइनेंस चाहिए, ये सब रेजोल्यूशन की फॉर्म में डिस्कस होगा। एक साल में ये एक बार यहाँ पर मिलते हैं। एंड इस बार का जो नाइन्टी फर्स्ट सेशन था उसमें पालू, जो पलाऊ भी बोलते हैं, पलाऊ कंट्री का यहाँ पर एप्लीकेशन गई थी, फाइनली वो अप्रूव्ड होती है एंड वो उसके बाद वन नाइन्टी सिक्स्थ लेटेस्ट मेंबर बन जाते हैं इंटरपोल के। पलाऊ क्वाइट ऑब्वियस है, अब अपना खुद का एक नेशनल सेंट्रल ब्यूरो भी एस्टैब्लिश करेंगे। यहाँ पे national central bureau are fully staffed and operated by national law enforcement bodies, जो कि जो नेशनल लेजिस्लेशन है, एक्ट है, यहाँ पर लॉ है, उसके हिसाब से ऑपरेट करता है। डन। ओके, तो वियना में हुई थी, तो वियना कुछ डिक्लेरेशन लेकर आएगी। ये declaration exam point of view से बहुत ही इंपॉर्टेंट नहीं है, बिकॉज यूपीएससी के मेंस के एग्जाम में प्री में पूछे जा सकती है, बट अपने डिफेंस के एग्जाम में पूछने की चांसेस कम है। बट आपको ये पता हो कि नाइन्टी फर्स्ट जो जनरल असेंबली का होस्टिंग है वो वियना के द्वारा की गई है। इसमें काम क्या डिस्कस हुआ है कि जितने भी ऑर्गेनाइज्ड क्राइम्स हैं उनको किस तरीके से टैकल किया जाए यहाँ पे, ठीक है, बिकॉज वो लगातार सोसाइटी, कम्युनिटी, इकोनॉमी सबको अंडरमाइन कर रहे हैं। जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं यहाँ पे किस तरीके से कॉपरेशन किए जाएं एंड किस तरीके से उनको यहाँ पे कॉपरेट करवाया जाए ताकि पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस कम हो उनके ऊपर, एंड तो ये इस पे बात हुई। Number two, they build greater cooperation to tackle criminal activities. Done. यहाँ पे इंफॉर्मेशन शेयरिंग किस तरीके से करनी है, बिकॉज आपको सबसे, सबको पता है सबसे इंपॉर्टेंट चीज आज की डेट में इंफॉर्मेशन है यहाँ पे। Number three, increased information sharing decision maker for policing, justice, national security. मैं आपको अब ये वाले पॉइंट थोड़े से तेज इसलिए बढ़ा रहा हूँ बिकॉज हमारे exam एनडीए, एफकेट, इंटेलिजेंस ब्यूरो के लिए जो चीज जरूरत थी वो मैंने आपको पहली चार स्लाइड्स में बता दी है। ये आपके यूपीएससी की काम की है। Empowering frontline police, each and every police officer is a link.
which protects their communities as a as well as the world. Done. तो ये चार चीजें इस बार वहां पे डिस्कस हुई, रहते रही पांच। Greater investment in innovation and technology, global law enforcement investment in technology, ठीक है, इन्वेस्टमेंट को बढ़ाया जाए आर एन डी ब्रांच में, सो that जो पुलिस है उसकी एफिशिएंसी और कैपेसिटी बिल्डिंग को इंक्रीज किया जाए। तो ये पांच पॉइंट थे। ये, ये पांच पॉइंट अगर आप स्किप भी कर देंगे आप तो आपके लिए कोई भी नुकसान नहीं है। अब तक हमने क्या किया आपको वो पता हो, इंटरपोल जिसका हेडक्वार्टर है लियोन्स में, फ्रांस। 196th कंट्री पलाउ, पलाउ कहां पर है? Western Pacific Ocean, Oceania country, Oceania में है, ठीक है, ओशिनिया। ओके, नाउ इसके बाद आपको पता हो Palau means group of islands. उसके बाद आपको पता हो कि इंटरपोल की एक जनरल असेंबली होती है, सेक्रेटरीट होता है एंड एनसीपी। डन। अब जो असेंबली है उसका नाइंटी फर्स्ट सेशन इस बार वियना में हुआ है एंड नाइंटियथ सेशन इंडिया में हुआ था। इंडिया अभी तक दो बार इसे होस्ट कर चुका है, 97 एंड 2022। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है अभी तक। नाउ ये सबसे इंपॉर्टेंट है इंटरपोल के नोटिस कौन से हैं। रेड नोटिस आता है to seek the location and arrest of wanted person. कोई भी वांटेड पर्सन है भाई, उसकी अगर हमें अरेस्ट, उसकी लोकेशन पता लगवानी, अरेस्ट करवाना है तो रेड नोटिस इशू किया जाता है। ब्लू नोटिस, जब हमें इंफॉर्मेशन चाहिए होती है किसी भी पर्सन की आइडेंटिटी की, लोकेशन की, in relation to the crime, blue notice आएगा। ग्रीन नोटिस, जब एक वार्निंग या इंटेलिजेंस जाएगी एक पर्सन के लिए who have committed criminal offence, किसी इंसान ने क्रिमिनल ऑफेंस किए हैं उससे रिलेटेड वार्निंग या फिर इंटेलिजेंस शेयरिंग चाहिए, इंफॉर्मेशन चाहिए, तो ग्रीन नोटिस जाएगा। उसके बाद इंटरपोल का एक special UN security council UNSC का एक स्पेशल नोटिस जाता है। ये ग्रुप्स के लिए और इंडिविजुअल्स के लिए जाएगा who targets the UNSC sanctions committee. जो भी यूएनएससी की सैंक्शन कमेटी होती है, जिस भी पर्सन ने, ये ग्रुप ने उसको टारगेट करने की कोशिश की, उसके बाद ये स्पेशल नोटिस इशू होता है। येलो नोटिस, मिसिंग पर्सन, कोई मिसिंग है उसके लिए यहां पर क्या होगा, येलो नोटिस आएगा, सो that help की जा सके उसकी यहाँ पे एंड उसको कंट्री में लाया जा सके। ब्लैक नोटिस, कोई अनआइडेंटिफाइड बॉडीज हैं उससे रिलेटेड हमें इंफॉर्मेशन चाहिए, ब्लैक नोटिस आएगा। Orange notice, to warn an event, person, object representing a serious and imminent threat to the public safety. कोई भी पर्टिकुलर इवेंट, कोई भी पर्सन अगर उससे एक पब्लिक सेफ्टी के लिए थ्रेट बन रहा है तो ऑरेंज नोटिस आएगा। Purple notice, to seek information और मॉडस ऑपरेंडी। मॉडस ऑपरेंडी क्या होता है भाई, किसी चीज को करने का तरीका। इस बार चोर आए, उन्होंने क्या करा, धूम थ्री की तरह एक स्टाइल में चोरी करके गए। नेक्स्ट टाइम आए, एक अलग तरीका अपनाया। दैट मीन्स जैसे आप देखते हैं एयरपोर्ट्स पे कोई अपने क्या कहते हैं गोल्ड को अपने ऑर्गन्स में छुपा के लेकर आते हैं, डन। तो मॉडस ऑपरेंडी क्या है, उनका वे आउट क्या है, ठीक है। कॉन्सीलमेंट छुपाना, methods by the criminals, purple notice. तो पर्पल, ऑरेंज, ब्लैक, येलो चार हो गए और ये तीन सात, ये सात तरह के नोटिस हैं जो कलर्स के नोटिस हैं एंड इसके अलावा एक स्पेशल नोटिस है। यहाँ पे आप साथ साथ समझ चुके हैं। इसके अलावा Telegram पर मैं इसके यहाँ पर जो पीपीटी है वो डाल दूँगा सो डैट आपको रिवाइज करने में इजी हो जाए। तो इंटरपोल, ऑल्दो ये नवंबर दिसंबर की न्यूज थी, बट मैंने इसको अभी डिस्कस इसलिए करवाया सो डैट अब एफकैट का एग्जाम पास में है तो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस आपके लिए इंपॉर्टेंट ही है। मैं अपना अगला सेशन जल्दी लेकर आने वाला हूँ, रेदर कल ही वो सेशन आ जाएगा जब हम यूएन के और जितनी भी स्पेशलाइज एजेंसीज हैं उनकी हेडक्वार्टर को डिस्कस कर लेंगे। आई होप आपको राष्ट्रीय सेवा चैनल से बहुत हेल्प मिल रही होगी। इंटेलिजेंस ब्यूरो, एफकैट, इसका एग्जाम अभी आने वाला है तो इससे रिलेटेड आपको जल्दी करंट अफेयर्स लगातार मिलते रहेंगे। उसके बाद हम एनडीए और सीडीएस स्पेसिफिक करंट अफेयर्स को भी डिस्कस करेंगे। ऑल्दो चैनल पे डेली जो करंट अफेयर्स का सेशन चलता है उसमें आपका एनडीए सीडीएस भी कवर हो रहा है, बट अब हम कुछ फैक्चुअल चीजों को डिस्कस करेंगे बिकॉज एफकैट का एग्जाम अभी नेक्स्ट मंथ आने वाला है। So with these words I conclude my today session. जय हिंद टू ऑल, टेक केयर।